लखनों से एहम खबर जहां उनाफ केस को लेकर योगी सरकार सक्त नजर आ रही है सोशल मीडिया पर अफवाः फेलाने वालों पर होगी कारवाई दुश्पचार कर माहौल खराब करने वालों पर होगी सक्ती उनाफ केस में भड़काओ पोस्ट डाले वालों पर कसेगा शिकनजा ग्रेवे भाग ने साइबर विशेशक्यों से मांगी है ऐसे लोगों की जानकारी तो उनाफ केस को लेकर योगी सरकार अब सक्त नजर आ रही है सोशल मीडिया पर अफवा फिलाने वालों पर कारवाई की जाएगी दुश्परचार कर माहौल खराब करने वालों पर होगी सक्ती इसको लेकर डिटेल्स भी मांगी गई है भड़काओ पोस्ट डालने वालों पर शिकनजा कसेगा रेवे भाग ने साइबर विशिश अग्यों से ऐसे लोगों की जानकारी मांगी है तो दरसल उनाफ केस का खुलासा हो चुका है लेकिन इससे पहले जिस तरीके केस सोशल मीडिया पर पोस्ट किये गए भड़काने की कोशिश की गई उसको लेकर अब योगी सरकार सकत नजर आ रही है दुश्पचार कर माहौल खराब करने वालों को बक्षा नहीं जाएगा और उन पर कारवाई होगी और इसी को लेकर साइबर विशिश अग्यों से ऐसे लोगों की लिस्ट मांगी गई है जानकारी मांगी गई है और इस वक्त हमारे साथ हमारे सायोगी विशाल अग्वशी जुडगे है विशाल स्यम्योगी की सकति अब उन लोगों पर भी जो की सोशल मीडिया के जरिये लोगों को भड़काने की कोशिश कर रहे थे महाल खराब करने की कोशिश कर रहे थे विल्कुर निशित तोर पर उन्नाव करकंग खुले कर खाल कर लेकर अलग घटना का जिकरि किया था और इन्हीं सप्चिजिए को लेकर सिम योगिया इतना आपके निश चारी किया है चली शुक्रियों आपका विशाल इस जानकारी के लिए तो नाव केस में भड़काओ पोस्ट डाले वालों पर आप शिकंजा कसे का ग्रेवे भाग ने साइबर विशेश अग्यों से ऐसे लोगों की जानकारी मंगी है दरसल इस पूरी मामने का खुलासा हो चुका है कि एक तरफा प्यार में ही इस पूरी वारदात को अंजाम दिया गया था लेकिन इसे पहले जिस सरीके से सियासत हुई इसे अलग रंग देने की कोशिश की गई थी सोशल मीडिया पर भी कई तरीके के पोस्ट डाले गए थे ऐसे लोगों पर अब कारवाई होना तैह है यूगी सरकार इसको लेकर सक्त नजर आ रही है सोशल मीडिया पर अफवा फिलाने वालों पर अब कारवाई की जाएगी ग्रेवे भागने इसको लेकर सैबर विशेश अग्यों से बाकाइदा ऐसे लोगों की जानकारी मांगी है